Good morning class, welcome back to your video lecture sessions. कैसे हैं आप सब? हम बात कर रहे हैं स्टैंडर्ड सेवेंथ के चैप्टर एट्थ के LIGHT की। हमने कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर देख लिए थे कैसे होते हैं, राइट। अगर बाहर का हिस्सा जो है वो अगर शाइन कर रहा है तो वो कॉनकेव है, अंदर का हिस्सा कर रहा है तो कॉन्वेक्स है, राइट। अब हम क्या बात करेंगे कि ये जो कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर होते हैं वो इमेजेस कैसे बनाते हैं, राइट। हमने ऊपर ये देख लिया था कि कॉन्वेक्स मिरर जो होता है उसका बाहर का एरिया जो होता है शाइनिंग करता है और कॉन्वेक्स जो होता है उसका अंदर का एरिया शाइनिंग करता है, राइट। ये हमने देख लिया था कि इसमें हम लोग इमेज देख सकते हैं, जिसका ज़्यादा एग्जांपल हमने ऊपर देखा था कि चम्मच का जो अंदर का हिस्सा होता है उसे कॉनकेव बोलते हैं क्योंकि अंदर की साइड रिफ्लेक्टिंग है, वहाँ पर हमें इमेज दिख रहा है। और बाहर का हिस्सा जो होता है उसे कॉन्वेक्स बोलेंगे क्योंकि उसका बाहर का हिस्सा जो है वो इमेज बना रहा है। यहाँ पे हमें इमेज कैसा मिल रहा था, यहाँ पे हमें इमेज उल्टा मिल रहा था, यहाँ पर हमें इमेज सीधा मिल रहा था यार। अब ये इमेज कैसे बनाएंगे वो हम देख लेते हैं आगे। तो हमारा टॉपिक क्या है, images formed by concave mirror. तो unlike the images formed by plane mirror, the nature of an image formed by concave mirror depends on how far the object is from the mirror. अब प्लेन मिरर में हमने क्या बात की थी कि ऑब्जेक्ट अगर जो प्लेन मिरर के सामने है तो उसका वर्चुअल इमेज जो है वो स्क्रीन के पीछे बनेगा, जो आपको लगेगा कि पीछे है बट वो हमें दिखेगा नहीं और हम उसे स्क्रीन के ऊपर कैप्चर कर सकते नहीं है, राइट। लेकिन यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं, हम लोग कॉनकेव मिरर में हम डिसाइड नहीं करते हैं कि इमेज कैसा बनेगा, डिसाइड करता है कि ऑब्जेक्ट जिस चीज़ का इमेज हमें बनाना है वो कितनी दूरी पर है, राइट। वही मतलब होता है उसका। The nature of an image formed by concave mirror depends on how far it is from the mirror, right. तो उसी की आपको यहाँ पर तीन पॉइंट दिए हुए हैं और तीन फिगर दी हुई है जो कि इस चैप्टर का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। Images form by concave mirror ये एक टॉपिक, और images form by convex mirror ये जो इमेज है वो एक इमेज, ठीक है। वो दोनों इंपॉर्टेंट है तो वो ध्यान से पढ़िएगा आप। हम इस टॉपिक में सिर्फ इतनी ही बात करने वाले हैं, लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत थोड़ा डिफिकल्ट है और इम्पोर्टेंट भी ज़्यादा है, राइट। तो ध्यान रखिएगा। हम आज भी पहले पॉइंट की बात कर रहे हैं कि when an object is beyond the focus of a concave mirror the image formed is real, inverted and in front of the mirror. याद रखना क्या है, when an object is beyond the focus of a concave mirror the image is real, मतलब कि जैसा इमेज है वैसा हमें रियल मिलेगा, इन्वर्टेड उल्टा मिलेगा और मिरर के सामने मिलेगा। अगर ये आपका मिरर है, सॉरी, अगर ये आपका मिरर है ऐसा वाला, तो उसको आपके सामने क्या मिलेगा, इमेज मिलेगा, राइट। क्योंकि हमने पहले ही बात की थी कि भी कॉनकेव मिरर में हमें क्या मिलता है, सारे के सारे इमेजेस कैसे होते हैं उल्टे। हमने स्पून में देखा था मोमबत्ती कैसे दिख रही थी हमको, उल्टी दिख रही थी यार, क्योंकि वो कौन सा मिरर था, That was concave mirror, right. तो पहला पॉइंट क्या है कि when an object is beyond the focus. अच्छा, फोकस क्या है, हमने देखा था कि जब दो पैरेलल लाइन टकराकर जब वापस आती है तो जिस पॉइंट के ऊपर मीट करती है उस पॉइंट को हम क्या बोलते हैं, फोकस बोलते हैं। और वहाँ से मिरर का जो डिस्टेंस होता है उसे क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे हमको फोकस के ऊपर फोकस करना है कि भाई फोकस से जितना दूर होता है ऑब्जेक्ट, राइट, क्या लिखा है, when the object is beyond the focus, जब फोकस के बहुत दूर होता है तब इमेज कैसा बनता है, रियल बनता है, इन्वर्टेड बनता है और मिरर के सामने बनता है। तो वो हम पहला पॉइंट यहाँ पर ए जो है वो देख लेते हैं। तो इसका जब LIGHT गिरी तो इसका एफ आपको दिख रहा है, ये रहा, राइट, ये एफ हो गया। तो हमें इमेज कहाँ मिलेगा, उससे थोड़ा ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, इस फोकल के बियॉन्ड में है, राइट, फोकल से दूर है। तो हमें इमेज कहाँ मिलेगा, मिरर के इस साइड मिलेगा। कैसा होगा, रियल होगा। तो ये रहा इमेज, रियल इमेज यहाँ पे हमको लिखा हुआ मिला, राइट। उसके बाद क्या दिखा, इन्वर्टेड। तो ये ऑब्जेक्ट सीधा खड़ा है, इमेज हमें कैसा मिला है, उल्टा। ये रहा इमेज का एरो, आप देख सकते हो उल्टा मिला है, राइट। और इमेज कहाँ पर बना है, front of the mirror, right. ये उसका मिरर का शाइनिंग पार्ट है, उसके हमें सामने ये इमेज मिला है, राइट। तो जब ऑब्जेक्ट जो होता है वो फोकस के पीछे मतलब कि बियॉन्ड में होता है तो हमें इमेज जो मिलेगा वो रियल मिलेगा, इन्वर्टेड मिलेगा और कैसा मिलेगा, in front of the mirror मिलेगा, राइट। अब हम ऑब्जेक्ट की पोजीशन को चेंज कर देते हैं, एट इन्फिनिटी कर देते हैं, मतलब कि हमें पता ही नहीं है कि वो कितने दूर है, इतना बहुत दूर है, इन्फिनिटी मतलब हज़ारों लाखों करोड़ों किलोमीटर दूर। तो जब ऐसी स्थिति में से जब LIGHT पास होती है तो इमेज कहाँ बनता है वो देख लेते हैं। पहले तो पूरा दूसरा पॉइंट पढ़ लेते हैं। When an object is at very far, मतलब कि at infinity, a point size image is formed at the focus 8.12b. As the object moves closer to the mirror, the size of the image increases. After a point, the image becomes magnified, larger than the object. The largest image is formed when the object is at the focus. अब मान लो कि कोई चीज़ जो है वो इन्फिनिटी डिस्टेंस पर है, राइट, तो उसमें से जब LIGHT आएगी तो उसका इमेज जो है वो एकदम कहाँ बनेगा, राइट ऑन दी फोकस. जहाँ पर हमारा एफ है वहीं पर हमारा क्या मिलेगा, आई भी हमको वहीं पर मिलेगा। अब आप जैसे जैसे इस इन ऑब्जेक्ट को इन्फिनिटी से नज़दीक लेते जाएंगे वैसे वैसे ये इमेज की साइज़ क्या बढ़ती जाएगी, बड़ी होती जाएगी, राइट। इमेज की साइज़ कैसी होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। और जब ये ऑब्जेक्ट खुद फोकस पे आके खड़ा होगा तब आपको सबसे लार्ज इमेज मिलेगी किसकी, इस ऑब्जेक्ट की। समझ में आ रहा है? पहले ऑब्जेक्ट कहाँ पर था, बहुत दूर था, तो उसका इमेज हमें कहाँ पर मिला, एफ पे मिला। फोकस भी उधर ही है, इमेज भी उधर ही है। जैसे जैसे ऑब्जेक्ट नज़दीक आया जैसे वैसे ये इमेज जो है वो धीमे धीमे बड़ा होता गया, राइट।
और जैसे ये ऑब्जेक्ट एकदम एफ के ऊपर आके ही खड़ा हो गया तो सब तब हमें क्या मिलेगा, लार्जेस्ट इमेज। इससे बड़ी इमेज फिर हमको कभी भी मिल सकती नहीं है। किस केस में? कॉन्केव मिरर के केस में जब ऑब्जेक्ट फोकस पे होता है तब हमें इमेज क्या मिलती है, सबसे बड़ी, दी लार्जेस्ट इमेज मिलता है हमें, राइट। अब हम ये बात करेंगे थर्ड पॉइंट की कि भाई जब ऑब्जेक्ट जो होता है वो फोकस से भी नज़दीक होता है, राइट, आफ्टर फोकस होता है, क्लोज then the focus होता है, तब क्या बनता है, तो तब परिस्थिति चेंज हो जाती है। आपको जो इमेज मिलता है वो कैसा होता है, पढ़ लेते हैं थर्ड पॉइंट, ये वाला, ये जो थर्ड पॉइंट है वो पढ़ लेते हैं। When the object is closer than the focus, a virtual image is formed behind the mirror, जो कि है figure eighteen point eight point twelve C. This image is erect, magnified. Since concave mirrors can form magnified erect images, they are used as compact and shaving mirrors, right? अब ये हमें कहाँ पर यूज़ करने को मिलता है, शेविंग मिरर्स। जब हम कहीं पर बाल कटवाने जाते हैं, राइट, तो वहाँ पर जो मिरर्स लगे होते हैं वो कॉनकेव होते हैं। क्यों होता है? क्योंकि जब तब ऑब्जेक्ट कहाँ पर रखा जाता है, फोकस से भी थोड़ा आगे, एकदम कांच के नज़दीक बैठते हैं आप, राइट, आप एकदम कांच के नज़दीक बैठते हैं तभी आपका इमेज जो है आपको लगता है कि इमेज जो है आपके सामने एक कांच रखा होता है, आपको लगता है कि आईने के पीछे हूबहू मेरे जैसा कोई इंसान बैठा हुआ है, राइट। इसीलिए यहाँ पर कैसी इमेज बनती है जो कि हमने अभी देखा, this image is erect and magnified. Erect होती है मतलब जैसी ऑब्जेक्ट वैसा ही इमेज, और हमें मैग्नीफाइड इमेज मिलती है, मतलब कि आप जितनी साइज़ के होते हो उससे थोड़ा बड़ा इमेज मिलता है, ताकि हमें हमारे कटे हुए बाल जो है वो अच्छे अच्छे से दिख सके। शेविंग जब करवाते हैं तो कहीं पर बाल रह नहीं गया है उसका पता चलता है, राइट। कॉम्पैक्ट जो आते हैं लेडीज़ का, ब्यूटी पार्लर का जो उनके हाथ में एक छोटा सा शीशा रहता है जिसमें से वो मेकअप करती रहती है, उसमें भी यही यूज़ होता है कि उसको थोड़ा ज़्यादा बड़ा दिखाई दे, कहीं पर अगर मेकअप रह गया हो तो वहाँ पर वो लगा सकते हैं, राइट। तो ये वहाँ पर भी इस्तेमाल होता है, राइट। तो हमने तीन पोजीशन पढ़ी। एक ऑब्जेक्ट जो होता है वो फोकस से दूर होता है, एक होता है वो इन्फिनिटी पे होता है, मतलब डिस्टेंस कितना है हमें पता ही नहीं, इतना दूर होता है, और एक जो होता है वो फोकस से भी नज़दीक होता है, मिरर के एकदम नज़दीक होता है, राइट। ये हमारा एफ है, राइट, ये हमारा एफ है, राइट। तो ये इन्फिनिटी, ये थोड़ा दूर, और ये तो फोकस से भी आगे निकल गया, राइट। तो इसका इमेज कहाँ बनेगा, पीछे बनेगा। बाकी इन दोनों के इमेज कहाँ बनेंगे, नज़दीक बनेंगे, राइट। इसका इमेज कहाँ बनता है तो इस साइड बनता है, इसका इमेज कहाँ बनता है तो इस साइड बनता है, लेकिन ये एक ही है जिसका इमेज कहाँ है, पीछे बना है, राइट। अब ये हो गई कॉनकेव मिरर की बात। अब हम बात करते हैं कॉन्वेक्स मिरर की बात। तो कॉन्वेक्स मिरर का बहुत छोटा सा है, वो देख लेते हैं।
Image is formed by convex mirror. Like a plane mirror, a convex mirror always forms a virtual image behind the mirror, but the image is smaller than the object. 18.8.13a क्या है? यहाँ पर इमेज पीछे बनता था लेकिन कैसा बनता था? मैग्नीफाइड बनता था। यहाँ पर बनता है लेकिन कैसा बनता है? छोटा बनता है। तो यहाँ पर इमेज बड़ा बनता है तो हम उसे कहाँ यूज़ करते हैं? शेविंग में। जब हम बार्बर की दुकान में जाते हैं और जो कांच होता है वो कॉनकेव होता है, राइट। तो ये बड़ा बनाता है तो वहाँ पर उसका यूज़ हो गया। ये जो है वो छोटा बनाता है तो उसका यूज़ कहाँ पर होता है? रियर व्यू मिरर में। रियर का मतलब होता है पीछे देखने वाला, रियर व्यू, व्यू का मतलब नज़ारा। तो पीछे का नज़ारा जो आपको कांच में दिखाई दे वो रियर व्यू कहाँ पर होता है? हमारी गाड़ी में होता है, राइट। क्या ताकि हमारे पीछे कोई गाड़ी आ रही है कि नहीं, हमें सब टाइम टर्न लेना होता है, साइड सिग्नल लेते हैं तो हम हमारा साइड मिरर में देखते हैं। तो वहाँ पर कौन सा इमेज होता है? कॉन्वेक्स मिरर होता है। अब ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अभी हमने पढ़ा कि ये इमेज कैसा बनाता है, ये बनाता है वर्चुअल। पहले तो वर्चुअल बनाता है, मतलब जैसा होता है वैसा ही दिखता है लेकिन होता नहीं है। दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट, ये स्मॉल इमेज बनाता है ताकि आपको उस कांच में बहुत ज़्यादा दिखाई दे, राइट। ये छोटी-छोटी चीज़ें जो होती है तो आपको कांच में ज़्यादा दिखाई देती है। जैसे कि आपको इस कांच में दिख रहा है, क्या दिख रहा है आपको? रिक्शा दिख रही है, दो और गाड़ी दिख रही है। सच में क्या रिक्शा इतनी छोटी होती है? सच में क्या गाड़ी इतनी छोटी होती है? नहीं, लेकिन ये इमेज की ऐसी प्रॉपर्टी है कि ये इमेज जो है वो स्मॉलर बनाता है, इसीलिए उसका यूज़ कहाँ पर बन जाता है? रियर व्यू मिरर से बन जाता है, राइट। उसकी डेफिनेशन क्या हुई है? यहाँ पर जो ब्लैक लाइन लिखी है उसकी डेफिनेशन है, the image form by convex mirror is always virtual, erect and smaller. क्या है उसकी प्रॉपर्टीज? एक वर्चुअल बनाएगा, एक इरेक्ट बनाएगा और एक स्मॉलर बनाएगा, राइट। तो दो हम परिस्थिति देखी जहाँ पर रियल इमेज मिलते हैं और दो कंडीशन देखी जहाँ पर हमें रियल इमेज दिखते हैं, राइट। ये याद रखना। उसका यूज़ कहाँ पर है? Convex mirror are used as rear view mirrors since they form the images that are smaller in size, you get a view of wider area than you would if you used plane mirrors. अब यहाँ पर हम अगर प्लेन मिरर यूज़ करते गाड़ी में तो हमें बहुत ज़्यादा गाड़ियाँ नहीं दिखती, एक गाड़ी दिखती क्योंकि उसका इमेज का साइज़ बढ़ जाता। बट हमने कॉन्वेक्स मिरर यूज़ किया है तो हमें एक साथ तीन चार गाड़ियाँ दिख रही है, राइट। ये रहा उसका एग्जाम्पल कैसे होता है। तो ये रहा ऑब्जेक्ट, तो ऑब्जेक्ट का जो इमेज है वो कहाँ बनता है? स्क्रीन के पीछे बनता है, राइट। यहाँ पर जो बना था वैसे ही यहाँ पर पीछे बन रहा है। इरेक्ट है लेकिन छोटा है, देखो ये एरो कितना छोटा है और ये एरो कितना बड़ा है, राइट, क्योंकि उसका इमेज कैसा बनता है? वर्चुअल, इरेक्ट एंड स्मॉलर, छोटा। Got it. अब इसके बाद हम नेक्स्ट टॉपिक कवर करेंगे इमेजेस फॉर्म बाय रिफ्रैक्शन और लेंसेज के बारे में। आज का सेशन यहीं पर ख़त्म करते हैं, आपको ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। अब एक आध वीडियो का चैप्टर बाकी है, उसके बाद नया चैप्टर स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप वीडियो देखते रहिए, पता चले तो दो तीन बार रिपीट मोड पे देखिए, होमवर्क करते रहिए, होमवर्क भेजते रहिए।
ज़रूरत ना हो तो घर के बाहर मत निकलिए, स्टे होम स्टे सेफ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक टेक केयर, गुड बाय, ठीक है।